बिहार में कुछ ही दिनों पहले बी पी एस सी ने शिक्षक बहाली परीक्षा का परिणाम जारी किया है, जिसमें एक लाख बीस हजार तीन सौ तिरसठ शिक्षक अभ्यर्थियों को सफलता मिली है, जिसके बाद अब उन सभी अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र बांटे जा रहे हैं। दो नवंबर को पटना के गांधी मैदान में बड़े पैमाने पर नियुक्ति पत्र वितरण कार्यक्रम किया जाएगा। पूरा कार्यक्रम बिहार सरकार ने आयोजित किया है। इसमें से nitishkumar पच्चीस हजार शिक्षकों को नियुक्ति पत्र बांटेंगे, जबकि बाकी शिक्षकों को उनके काउंसलिंग वाले जिले में ही नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। नियुक्ति पत्र बांटने को लेकर गांधी मैदान में तैयारियां जोरों से की जा रही हैं। मंच पर बड़े बैनर लगाए गए हैं, लेकिन हैरानी की बात यह है कि जिला प्रशासन ने इस मंच पर सिर्फ मुख्यमंत्री nitishkumar की तस्वीर लगाई है, tejashwiyadav की तस्वीर मंच पर नहीं दिख रही है। हालांकि मंच पर उद्घाटनकर्ता के रूप में मुख्यमंत्री nitishkumar का नाम दिया गया है, तो उसके नीचे विशिष्ट अतिथि के रूप में tejashwiyadav का नाम है, जबकि गरिमामयी उपस्थिति में आर जे डी के शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर का नाम दिया गया है, जबकि जे डी यू के तीन मंत्री अशोक चौधरी, विजेंद्र यादव और विजय कुमार चौधरी का नाम है। मंच पर tejashwiyadav की तस्वीर नहीं लगाने पर आर जे डी में मायूसी दिख रही है। आर जे डी प्रवक्ता शक्ति यादव ने कहा कि महागठबंधन की सरकार बनी है, तभी नियुक्तियों की भरमार हुई है।
देखिए, महागठबंधन की सरकार बनने के बाद नियुक्तियों की भरमार हुई। बिहार पहला राज्य है देश भर में जो बड़े पैमाने पर युवा हित में नियुक्ति निकाली गई। परीक्षा भी आपने देखा, जब परीक्षा हो रहा था तो देश भर के लोग आए थे। देश में बेरोजगारी एक आपदा, इस सवाल को दो हज़ार बीस में बिहार के उप मुख्यमंत्री जो भी हैं उन्होंने ही उठाया था कि पहली कैबिनेट पहली कलम दस लाख। लेकिन ट्वीट में देखिएगा महागठबंधन में लिखा हुआ है, महागठबंधन को किनार नहीं किया गया है। लेकिन ये बात तो सत्य ही है ना कि सरकार ने किया, नीतीश जी के नेतृत्व में हुआ, लेकिन ये जो विचार, ये जो आइडिया आदरणीय उप मुख्यमंत्री तेजस्वी जी ने परोसा और नीतीश जी के नेतृत्व में ये संकल्प पूरा हुआ। और गांधी मैदान से माननीय मुख्यमंत्री जी ने भी कहा था कि दस लाख कहा है, दस लाख और जोड़ लीजिए, बीस लाख कर दीजिए। हम तो जानना चाहते हैं भारतीय जनता पार्टी से भी कि दो हज़ार बीस में आप उन्नीस लाख की बात किया था, लेकिन दो साल आपने बिहार का समय बर्बाद कर दिया, किया तो कुछ नहीं। किसी सोच को आप बदल नहीं सकते। सोच तेजस्वी जी का युवा अगर सोच है, नीतीश जी के नेतृत्व में संकल्प पूरा हुआ है, तो तेजस्वी जी को दरकिनार आप कैसे कर सकते हैं? दो हज़ार बीस का ही संकल्प है ना। आज हर बिहार का युवा क्यों पूछता tejashwiyadav से कि आपने वचन दिया था, आपने वादा किया था?
ये पूछता उन्हीं से ना, जवाब भी भाजपा हम ही से पूछती है, जवाब भी देते हैं। तो माननीय मुख्यमंत्री नीतीश जी के नेतृत्व में इन संकल्पों को पूरा अगर किया गया, उप मुख्यमंत्री तेजस्वी जी उसमें शामिल हैं, तो खंड खंड करके क्यों देखी जा रही है चीजों को, नहीं देखनी चाहिए।
उन्होंने कहा कि तेजस्वी यादव की युवा सोच और नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में संकल्प पूरा हुआ है, तो तेजस्वी जी को आप दरकिनार कैसे कर सकते हैं।